सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल GURUJI WORLD में। साथियों, आज इस वीडियो में 100 ऐसे क्वेश्चंस देखेंगे जो एग्जामिनर के द्वारा परीक्षा में आपसे पूछे जाते हैं, यानी कि उन सभी टॉपिक को यहां पर कवर करेंगे जिन जिन टॉपिक से एग्जामिनर अक्सर क्वेश्चंस रखता है। तो इन 100 क्वेश्चन को आप सभी लोग अवश्य देखिएगा। प्रश्न आपके सामने वन लाइनर प्रकार से आएंगे। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर कि जीव विज्ञान शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? तो लैमार्क और ट्रेविरेनस ने सबसे पहले जीव विज्ञान शब्द का प्रयोग किया था। जीव विज्ञान का जनक कौन है साथियों? तो अरस्तु हैं। अच्छा, जीव विज्ञान के जनक भी अरस्तु हैं और जंतु विज्ञान के जनक भी अरस्तु हैं। आधुनिक वर्गीकरण के पिता कौन है, यानी कि फादर ऑफ मॉडर्न टेक्सोनॉमी कौन कहलाए जाते हैं? तो लीनियस कहलाए जाते हैं। उसके बाद देखिए कार्ले लीनियस की पुस्तक का नाम क्या था जिसमें जीवधारियों को दो भागों में बांटा गया था। तो यहां पर आप लोग ध्यान रखेंगे सिस्टमा नेचर, ये एक पुस्तक का नाम है साथियों। सिस्टमा नेचर किसका नाम है? एक पुस्तक का नाम है, और ये किसकी पुस्तक है? तो कार्ले लीनियस की पुस्तक है। इस पुस्तक में साथियों क्या किया गया था? तो जीवधारियों को दो भागों में बांटा किया गया था। ये तीन पॉइंट आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए कि वनस्पति जनक का यानी कि वनस्पति विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो थियोफ्रेस्टस को कहा जाता है। वैज्ञानिक नामकरण में पहला शब्द व दूसरा शब्द होता है। तो वैज्ञानिक नामकरण जो होता है किसी का भी, तो उसमें पहला अगर बात करें शब्द जो होता है वो वंशज का नाम होता है, वंश का नाम होता है, और दूसरा साथियों शब्द जो होता है वो जाति का नाम होता है। मधुमक्खियों के अध्ययन को साथियों का अगर बात करें, मधुमक्खियों का अध्ययन क्या कहलाया जाता है? तो एपीकल्चर कहते हैं मधुमक्खियों के अध्ययन को। रेशम कीट पालन के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो सेरीकल्चर कहा जाता है रेशम कीट पालन के अध्ययन को, ये आपको ध्यान रखना है। मत्स्य पालन के अध्ययन की अगर बात करते हैं तो पीसी कल्चर कहा जाता है मत्स्य पालन के अध्ययन को। कवकों के अध्ययन की यहां पर अगर बात करें तो माइकोलॉजी कवकों का अध्ययन कहलाया जाता है, और शैवालों का अध्ययन साथियों फाइकोलॉजी कहलाया जाता है। यहां पर अगर बात करें साथियों, कई लोगों को कवकों के अध्ययन और शैवालों के अध्ययन में कंफ्यूज हो जाता है साथियों, क्या वो कंफ्यूजन हो जाते हैं? तो यहां पर आपको कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। कवकों का अध्ययन माइकोलॉजी, शैवालों का अध्ययन साथियों फाइकोलॉजी। ठीक है, यहां पर साथियों आपके सामने 100 क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आएंगे, इसलिए यहां पर अगर आप लोग यहां तक आ चुके हो तो 100 में क्वेश्चन यानी कि 100 में क्वेश्चन तक भी आप लोग अवश्य जाइएगा। पुष्पों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? एंथोलॉजी कहते हैं। फलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो पोमोलॉजी कहा जाता है। पक्षियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है। ये बात आपको ध्यान रखना है। कीटों के अध्ययन को क्या कहा जाता है साथियों? एंटोमोलॉजी कहा जाता है कीटों के अध्ययन को। साथियों एक बार आप सभी लोग अगर आप लोगों ने क्लास को लाइक ना किया हो तो एक बार क्लास को लाइक करके वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले साथियों सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि निःशुल्क कंटेंट आपको यहां पर उपलब्ध कराया जाता है। उसके बाद देखिए कि वृक्षों व झाड़ियों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो वृक्षों और झाड़ियों के अध्ययन की बात करें डेंड्रोलॉजी कह सकते हैं। सांपों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? सर्पों के अध्ययन को ऑफियोलॉजी कहा जाता है, आपको ध्यान रखना है। चलिए छिपकलियों के अध्ययन की अगर साथियों यहाँ पर बात करते हैं तो सौरोलॉजी कहा जाता है छिपकलियों के अध्ययन को। उसके बाद देख लीजिए कुछ प्रमुख वैज्ञानिकों के नाम मनुष्य होमोसेपियंस की अगर बात करें। बिल्ली का वैज्ञानिक नाम क्या है तो फेलिस डोमेस्टिका है। गाय का वैज्ञानिक नाम बास डिकस है। आम का वैज्ञानिक नाम साथियों गिवेरा इंडिका है, क्या मैग्नीफेरा यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है, मैग्नीफेरा इंडिका है। मटर की अगर बात करें तो पीसम सताइबम है। मेढक की बात करें राना टिगरीना है और कुत्ते की बात करें तो कैनिस फैमिलिरिस है, फैमिलिरिस है, ठीक है। मक्खी की बात करें तो मस्का डोमेस्टिका। देखिए आपको पूरा नहीं याद रखना है, जैसे कि अगर बात करें मक्खी का, अगर बात करें मक्खी का वैज्ञानिक नाम क्या है तो मस्का आप लोग ध्यान रखेंगे। धान का वैज्ञानिक नाम ओराया आपको ध्यान रखेंगे। इस प्रकार से आप लोग ध्यान रखेंगे। का से कुत्ता, का से कैनिस हो जाएगा, ठीक है। मेढक क्या है, टर्टर करता है, इस टाइप से आवाज निकालता है तो टिगरीना हो जाएगा। इस टाइप से अगर आप लोग याद रखेंगे, मैंने भी यहाँ पर पूरे किसी को नहीं याद होते, पूरे बिल्कुल सही सही कोई नहीं याद कर सकता है। यहाँ पर इंसान पॉइंट पकड़ लेता है साथियों, ठीक है। जैसे मैंगो मतलब आम होता है तो आम को मैंगीफेरा कह सकते हैं, मैंगो टाइप का ही लग रहा है, ठीक है। चलिए उसके बाद इस प्रकार से साथियों यहाँ पर आप लोग जो है वो याद कर सकते हैं। सरसों को क्या कहेंगे, ब्रासिका केमिस्ट्रिस कहेंगे। ये टफ नाम लग रहा है लेकिन टफ नाम नहीं तो ब्रासिका आप लोग ध्यान रखेंगे, इतना आप लोग ध्यान रखेंगे। अब उसके बाद देख लीजिए अगले नंबर का प्रश्न है कि जीवाणु साइनोबैक्टीरिया तथा आर्की बैक्टीरिया किस जगत के प्राणी है, तो मोनेरा जगत के प्राणी है। पादप व जंतु के बीच की कड़ी क्या कहलाई जाती है, तो युगलिना कहलाई जाती है। शैवाल, मॉस, पुष्पीय तथा अपुष्पीय बीजीय पौधे किस जगत के हैं, तो पादप के हैं। हाइड्रा, जेलीफिश, कृमि, सितारा, मछली और सरीसृप, उभयचर पक्षी तथा स्तनधारी जीव किस जगत के हैं, तो जंतु जगत के हैं, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि वर्गीकरण की आधारभूत आधारभूत इकाई क्या है, तो जाति है। कवक की कोशिका भित्ति बनी होती है तो काइटिन की बनी होती है। नील हरी शैवाल किससे संबंधित है, तो मोनेरा से संबंधित है। एक कोशिकीय जीव किसके अंतर्गत आते हैं, तो प्रोटिस्टा के अंतर्गत आते हैं। बहुकोशिकीय तथा यूकैरियोटिक जीव जंतु की बात करें हैं, यूकैरियोटिक जंतु की बात करते हैं तो ये किसके अंतर्गत आते हैं, तो एनिमेलिया जंतु के अंतर्गत आते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए उसके बाद देखिए साथियों कि पौधे अर्धसूत्री विभाजन के लिए उपर्युक्त भाग हैं पराकोश। आलू एक प्रकार का है कंद। अफीम का वनस्पति नाम क्या है, एम्बालिका, एम्बालिका ऑफिसिनोलिस है। थैलोफाइटा वर्ग के पौधे होते हैं तो मुख्यतः जलीय होते हैं। जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ कौन सा है, तो साथियों ऑर्थोपोडा है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कोशिका का शक्ति ग्रह किसे कहा जाता है, तो माइटोकॉन्ड्रिया को कहा जाता है। माइटोकॉ-, माइटोकॉन्ड्रिया लिखा हुआ है यहाँ पर। किस कोशिका को यानी कि किसको कोशिका की आत्महत्या थैली कहते हैं, तो लाइसोसोम को कोशिका की आत्महत्या थैली कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। कौन सी कोशिका वनस्पति व पशु दोनों में उपस्थित होती है, तो सूत्रकणिका। कोशिका क्या है, तो कोशिका क्या है साथियों, कोशिका जीवधारियों की रचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है, ये आपको ध्यान रखना है। कोशिका की खोज कब और किसके द्वारा की गई? तो सोलह में कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने की थी। रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज की थी तो बोतल की कॉर्क में की थी, ये आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है। कोशिका के मुख्य भाग की बात करें तो केंद्रक साथियों कोशिका का मुख्य भाग होता है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए साथियों, अगर बात करें केंद्रक में क्या पाया जाता है तो डीएनए, आरएनए वो गुणसूत्र केंद्रक में पाए जाते हैं। और केंद्रक क्या है तो अभी आपने देखा था साथियों, कोशिका के मुख्य भाग को ही केंद्रक कहा जाता है। केंद्रक के मुख्यतः कितने भाग होते हैं तो केंद्रक के चार भाग होते हैं। राइबोसोम मिलकर बना है तो आरएनए प्लस प्रोटीन। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की तो माइटोकॉन्ड्रिया की खोज साथियों अल्टमैन ने की। यह परीक्षा वाला प्रश्न आपसे यहाँ पर पूछा जा सकता है। चलिए उसके बाद देखिए सबसे छोटी कोशिका की यहाँ पर अगर बात करें तो माइकोप्लाज्मा सबसे छोटी कोशिका है। सबसे बड़ी कोशिका की अगर बात करें तो शुतुरमुर्ग पक्षी के अंडे की कोशिका सबसे बड़ी कोशिका होती है। सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका होती है साथियों, न्यूरॉन होती है। सेल वॉल किसमें पाई जाती है तो पादप में साथियों सेल वॉल पाई जाती है। हरे पौधे की भित्ति किसकी बनी होती है तो सेल्यूलोज की हरे पौधे की भित्ति बनी होती है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर के प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि कोशिका भित्ति का क्या कार्य होता है। तो जीवाणु और कवक में कोशिका द्रव व जीव द्रव को बाहरी आघात से रक्षा करना ये कोशिका भित्ति का ही कार्य होता है। चलिए, कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्थिति में कौन सा कार्य नहीं होगा तो प्रोटीन का संश्लेषण ये नहीं होगा। जीवद्रव्य का नामकरण किया था तो पुरकिंजे ने साथियों जीवद्रव्य का नामकरण किया था, ये आपको ध्यान रखना है। पुरकिजे भी कहीं पर लिखा हो सकता है और पुरकिंजे भी कहीं पर लिखा हो सकता है। जीवद्रव्य में अकार्बनिक तथा अकार्बनिक तथा कार्बनिक यौगिकों का अनुपात क्या होता है यह आपसे पूछा जा सकता है, तो इक्यासी अनुपात उन्नीस होता है। उसके बाद देखिए कोशिका के अध्ययन को क्या कहा जाता है, साइटोलॉजी कहा जाता है कोशिका के अध्ययन को, यह आपको ध्यान रखना है। सबसे लंबी कोशिका कौन सी कोशिका कहलाई जाती है तो तंत्रिका तंत्र की कोशिका साथियों सबसे लंबी कोशिका होती है। तारककाय यानी कि सेंट्रोसोम पाया जाता है, केवल जंतु कोशिका में तारककाय पाया जाता है। प्रोटीन की फैक्ट्री किसे कहा जाता है तो राइबोसोम को साथियों प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। कोशिका के अणुओं का यातायात प्रबंधक किसे कहा जाता है तो गोल्जी काय को कहा जाता है। स्तनधारियों के आरबीसी में नहीं पाए जाते हैं, आपसे परीक्षा में प्रश्न पूछा जाएगा, ये प्रश्न होगा और चार ऑप्शन आपके सामने होंगे, नहीं पाया जाता है तो लाइसोसोम। उसके बाद देखिए क्योंकि कई बार ये प्रश्न पूछा जा चुका है। चलिए उसके बाद देखिए कि पत्तियों का हरा रंग होता है पर्णहरित की वजह से, पत्तियों का जो हरा रंग होता है पर्णहरित की वजह से। और पादप की रसोई किसे कहते हैं तो हरित लवक को पादप की रसोई कहते हैं। टमाटर का लाल रंग जो होता है वो लाइकोपीन की वजह से होता है। पत्तियों का रंग पीला होता है तो कैरोटीन के निर्माण की वजह से होता है। मनुष्य में गुणसूत्रों की संख्या होती है तो तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, कुल मिला के छियालीस होते हैं। वंशागति का वाहक किसे कहते हैं साथियों तो गुणसूत्रों को वंशागति का वाहक कहते हैं, ये बात आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले प्रकाश संश्लेषी जीव कौन थे तो साइनोबैक्टीरिया।
था। पक्षियों का विकास हुआ था तो सरीसृपों से ही साथियों पक्षियों का विकास हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए थल जल स्थलचर जीवों का विकास जो हुआ था वो मत्स्य वर्ग से हुआ था। स्थानीय वर्ग के जंतुओं का विकास किससे हुआ था? तो सरीसृप से हुआ था। प्राचीन जीवों का पादपों के अवशेषों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो जीवाश्म विज्ञान किसे कहा जाता है साथियों? प्राचीन जीवों व पादपों के अवशेषों के अध्ययन को जीवाश्म विज्ञान कहा जाता है। उपार्जित लक्षणों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो टोटोलॉजी कहा जाता है। उत्परिवर्तन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो हुगो डिवरीज ने किया था। इनका नाम आपको ध्यान रखना है। क्यों? क्योंकि इन्होंने ही उत्परिवर्तन के सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। उसके बाद देखिए कि वे लक्षण जो पड़ी दर पीढ़ी, सॉरी यहाँ पर पीढ़ी लिखा होना चाहिए, वे लक्षण जो पीढ़ी दर पीढ़ी संचरित होते हैं, संचालित होते हैं, उनको आनुवंशिकी कहा जाता है। ये कई बार प्रश्न आपसे पूछा जा चुका है, तो आने वाले समय में भी ये प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। चलिए अब उसके बाद देखिए कि आनुवंशिकी के बारे में सबसे पहले जानकारी किसने दी है? तो ग्रेगर जोहन मंडल ने दी है, मेंडल ने दी है, ये आपको ध्यान रखना है। एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो विडल एवं रेटम ने एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत प्रतिपादित किया था, आपको ध्यान रखना चाहिए। जीन का वर्तमान नाम देने वाले वैज्ञानिक कौन है? तो जोहानसन है। कोशिका में पाया जाने वाला आनुवंशिकी पदार्थ कौन सा है? तो डीएनए है, ये आपको ध्यान रखना है। प्रयोगशाला में डीएनए का संश्लेषण किसने किया था? तो खुराना ने किया था। माता पिता के गुणसूत्र उनकी संतान में किसके द्वारा स्थानांतरित होते हैं? तो गुणसूत्र के द्वारा साथियों होते हैं, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। मनुष्य में द्विगुणित क्रोमोसोम्स की संख्या, यानी कि मनुष्य में द्विगुणित क्रोमोसोम्स की संख्या कितनी है? तो तेईस है। मानव में गुणसूत्रों की कुल संख्या कितनी है साथियों? तो छियालीस है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। द्विगुणित की यहाँ पर बात की गई है तो तेईस लगाना है। चलिए अब उसके बाद देखिए कि बच्चों के लिंग निर्धारण के लिए उत्तरदायी क्रोमोसोम्स कौन सा है, किसका होता है? तो पिता का होता है। एक सामान्य मानव शुक्राणु में ऑटोसोम की संख्या कितनी हो सकती है? तो बाईस जोड़ी हो सकती है। उसके बाद देखिए कौन सा एक लिंग संग्रहण रोग है साथियों, बताइए। तो कौन सा है? वर्णांधता है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए शिशु का नेतृत्व स्थापित करने के लिए निम्न में से किस एक तकनीक का प्रयोग करते हैं? तो डीएनए फिंगरप्रिंट का करते हैं। वर्णांधता वाले व्यक्ति को लाल रंग दिखाई देता है तो हरा दिखाई देता है, यानी कि लाल रंग उसको हरा दिखाई देता है। मनुष्य में लाल हरी वर्णांधता को जाना जाता है प्रोटोनोपिवा व ड्यूटेरा नेपिया के रूप में जाना जाता है। पेड़ पौधे व उनके क्रियाकलापों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो वनस्पति विज्ञान कहा जाता है। वनस्पति विज्ञान किसको कहते हैं साथियों? तो आप लोग ध्यान रखेंगे वनस्पति विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो थियोफ्रेस्टस को वनस्पति विज्ञान का जनक कहा जाता है। ये बात आपको ध्यान रखना है। ये सभी के सभी पॉइंट साथियों आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही खास और बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो मैं पूरी उम्मीद करूंगा कि जो भी GURUJI WORLD चैनल के द्वारा आपको क्लासेस उपलब्ध कराई जाती हैं, जो कि बिल्कुल निःशुल्क हैं, किसी भी तरीके का कोई भी शुल्क इसके लिए नहीं है, तो इन सभी क्लासेस को आप लोग बेहद बढ़िया तरीके से अटेंड करते होगे और एक प्यारा सा कमेंट भी करते हो आप लोग डेली। डेली मैं आपके साथ यहाँ पर कमेंट पढ़ता हूँ, जो जो लोग कमेंट यहाँ पर करते हैं वो बात अलग है कि रिप्लाई साथियों नहीं कर पाता हूँ, लेकिन यह ना समझिएगा कि कमेंट आपके नहीं पढ़े जाते हैं, कमेंट भी पढ़ा जाता है साथियों, सब कुछ देखा जाता है। चलिए उसके बाद देखिए कि हिस्टोरिया प्लांटेरम, हिस्टोरिया प्लांटेरम पुस्तक के लेखक कौन है? तो थियोफ्रेस्टस हैं। थियोफ्रेस्टस के बारे में एक बात हमने पढ़ी थी, वो बात यह थी कि वनस्पति विज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? तो थियोफ्रेस्टस को कहा जाता है। और हिस्टोरिया प्लांटेरम पुस्तक के लेखक कौन है? तो थियोफ्रेस्टस है। दोनों बातें आप लोग ध्यान रखेंगे। फाइकोलॉजी की अगर बात करें तो फाइकोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो शैवालों का अध्ययन किया जाता है फाइकोलॉजी में, आप लोग ध्यान रखेंगे। पर्यावरण का अध्ययन जीव विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो पर्यावरण के अध्ययन को पारिस्थितिकी कहा जाता है। यह परीक्षा वाला प्रश्न और आपसे पूछा जा सकता है। उसके बाद देखिए फूलों के संवर्धन के विज्ञान को क्या कहा जाता है? तो फ्लोरिकल्चर कहा जाता है। झाड़ियों का अध्ययन क्या कहलाया जाता है? तो डेंड्रोलॉजी कहलाया जाता है। पौधों में वाष्पोत्सर्जन क्रिया होती है तो पत्ती में होती है। हरित गृह प्रभाव के लिए जिम्मेदार माना जाता है तो CO2 जिम्मेदार है। फलों का अध्ययन क्या कहलाया जाता है? तो पोमोलॉजी कहते हैं फलों के अध्ययन को। मरुस्थलीय पौधों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो जीरोफाइट्स कहा जाता है। पत्तों में पर्ण वर्ण हरित जो होता है साथियों, ये कहां पर होता है? अगर ये परीक्षा में प्रश्न आपसे पूछ लिया जाए तो कोशिका में होता है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद अगर यहाँ पर बात करें हंड्रेड में नंबर की, यानी कि हंड्रेड में क्वेश्चन की बात करें तो पत्तों में वर्ण हरित साथियों कोशिका में होता है और सबसे छोटा नग्न बीजी पौधा होता है, इसका नाम आपसे यहाँ पर पूछा जा सकता है। तो जैमिया पिग्मिया का नाम आपको ध्यान रखना है। क्यों? क्योंकि सबसे छोटा नग्न बीजी जो पौधा होता है साथियों वो जैमिया पिग्मिया ही होता है। चलिए तो ये साथियों जीव विज्ञान के हंड्रेड ऐसे क्वेश्चंस थे जो एग्जामिनर के फेवरेट क्वेश्चंस थे। यहाँ पर हमने साथियों कुछ टॉपिक देखे, लेकिन उन टॉपिक से संबंधित जितने प्रश्न भी अभी तक बन चुके हैं और जितने प्रश्न बनने की संभावना है उन सभी प्रश्नों को देखा। तो जीव विज्ञान की साथियों सर्वश्रेष्ठ क्लास ये साबित होती है। ऐसा मैं साथियों आपसे उम्मीद करूंगा कि इस क्लास को आप लोग बहुत प्यार देंगे, वीडियो को लाइक करके बताएंगे कि वीडियो आपको कैसी लगी और कमेंट के माध्यम से भी आप लोग बताएंगे कि क्लास आपको कैसी लगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करेंगे। जय हिंद साथियों।
सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।